हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है विश्व की प्रमुख जल संधियाँ। विश्व की प्रमुख जल संधियाँ जो इंपॉर्टेंट है, जो सभी महत्वपूर्ण एग्जामों में घूम फिर कर आती रहती हैं, एग्जाम क्वेश्चन उनसे बनते रहते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। मैप से भी पढ़ेंगे और ट्रिक से भी पढ़ेंगे। मैप पर भी दिखाएँगे कहाँ पर हैं, विश्व में कहाँ पर वहाँ हैं, और ट्रिक से भी समझाएँगे। और ट्रिक अच्छा अच्छा बनाए हैं तो इस आपको ज़्यादा संभावना है किसी वीडियो में याद हो जाएगा, सभी जल संधियाँ याद हो जाएँगी। तो देखते हैं। जिब्राल्टर जल संधि, जिब्राल्टर जल संधि, जिब्राल्टर जल संधि है भूमध्य सागर का प्रवेश द्वार इसे बोलते हैं। जिब्राल्टर जल संधि को भूमध्य सागर का प्रवेश द्वार बोलते हैं या भूमध्य सागर की कुंजी बोलते हैं। ऐसा क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये है जिब्राल्टर जल संधि, यहाँ पर आपको दिख रहा है ये जिब्राल्टर जल संधि है। यहाँ पर ये है स्पेन, ये स्पेन है और ये है मोरक्को। स्पेन और मोरक्को के बीच में जिब्राल्टर जल संधि है। ये भूमध्य सागर है, तो भूमध्य मेडिटेरियन से लिखा है। तो भूमध्य सागर में अगर प्रवेश करना है तो जिब्राल्टर जल संधि से इधर अटलांटिक महासागर होगा, तो अटलांटिक महासागर से भूमध्य सागर में प्रवेश करना है तो जिब्राल्टर जल संधि से ही प्रवेश करेंगे। इधर स्वेज नहर से प्रवेश कर सकते हैं और इधर जिब्राल्टर जल संधि से। तो जिब्राल्टर जो स्वेज नहर तो एक जो है कि बनाया गया नहर है ना, तो प्राकृतिक नहीं है, कृत्रिम है। और ये जिब्राल्टर जल संधि जो प्राकृतिक है, इसलिए भूमध्य सागर का प्रवेश द्वार जिब्राल्टर जल संधि को ही बोलते हैं, क्योंकि यहीं से प्रवेश करना है। तो भूमध्य सागर की कुंजी बोलते हैं अथवा प्रवेश द्वार भी बोलते हैं। स्पेन और मोरक्को के बीच है। अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर जोड़ता है, क्योंकि भूमध्य सागर में जाने के लिए है तो भूमध्य सागर इधर अटलांटिक महासागर है, तो अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ेगा। दरवाजे की कुंजी लेकर अल्टर नहीं होना है। कोई आदमी कोई भी बोल रहा है कि दरवाजे की कुंजी कुंजी ले लिए हो तो अल्टर होकर इधर उधर नहीं भागना, दरवाजे की कुंजी लेकर अल्टर नहीं होना है। तो कुंजी यानी कि दरवाजे की कुंजी मतलब भूमध्य सागर की कुंजी बोलते हैं इसे। अल्टर मतलब जिब्राल्टर जल संधि। अगर अल्टर बनोगे तो पेन चुबाकर मुक्का मुक्का मारेंगे। <laughs> बोले अगर अल्टर बनोगे तो पेन चुबाकर मुक्का मुक्का मारेंगे। तो यानी कि जिब्राल्टर जल संधि जो है पेन, स्पेन और मुक्का मुक्का यानी कि मोरक्को के बीच है। नेक्स्ट है बाब उल बाबल मंदेव जल संधि। बाबुल मंदेव जल संधि, इसे आंसुओं का प्रवेश द्वार कहते हैं। आंसुओं का प्रवेश द्वार ये लाल सागर को अरब सागर से जोड़ता है। यहाँ पर बाबुल मंदेव से जल संधि आप देख सकते हैं, ये लाल सागर है, रेड सी, और इधर अरब सागर होगा। तो लाल सागर को अरब सागर से जोड़ते हैं और अरब सागर में ये वाली जो खाड़ी है उसे बोलते हैं गल्फ ऑफ अदन, अदन की खाड़ी। तो आप ये भी बोल सकते हैं इसको कि लाल सागर से अदन की खाड़ी से जोड़ता है या लाल सागर को अरब सागर से जोड़ता है। इधर है यमन, यमन देश है, और इधर देश है जिबूती, ये वाला देश है जिबूती, छोटा सा देश है। तो यमन और जिबूती के बीच ये है। दो देशों को अलग करेगा, दो भूभाग, कोई भी जल संधि जो होता है दो भू भूभाग को अलग करता है और दो जल का क्षेत्र को जोड़ता है।
तो यमन और जिबूती के बीच है, तो यमन और जिबूती के बीच। लाल सागर को अदन की खाड़ी से अलग करता है, हमने बताया अभी लाल सागर ये अदन की खाड़ी है, अरब सागर में है, तो लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ता है अथवा लाल सागर को अदन की अरब सागर से जोड़ता है। बाबा का मन अपने बूते पर चलता है। <laughs> बाबा बुढ़ापे में <laughs> टाइट मनाते हैं, उनका मन अपने बूते पर चलता है। तो बाबा बाबुल मंदेव जल संधि अपने बूते पर चलता है, यानी कि मन, यानी कि यमन, मन से याद करेंगे यमन, और बूत से जिबूती, तो यमन और जिबूती के बीच होगा। बाबा के आंसुओं में लाल लाल दाने होते हैं, यानी कि इसे आंसुओं का प्रवेश द्वार कहते हैं बाबुल मंदेव जल संधि को। लाल लाल यानी कि लाल सागर को अदन की खाड़ी, दाने यानी कि अदन की खाड़ी से जोड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं डेविस जल संधि। डेविस जल संधि तो ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच है। डेविस जल संधि ये विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है। डेविस जल संधि जो है ये ग्रीनलैंड है, आपको देख रहे हैं ये ग्रीनलैंड है सफेद वाला, इधर ये सब कनाडा का क्षेत्र है, ये सब कनाडा है, अलग अलग द्वीप है, सब कनाडा में के अंतर्गत आते हैं। ये बर्फिन द्वीप है, ये भी कनाडा का ही है। तो बर्फिन द्वीप और ग्रीनलैंड के बीच या ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच ये डेविस जल संधि, यहाँ पर लिखा हुआ है डेविस जल संधि। तो ये जल संधि बहुत चौड़ी जल संधि, विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है, तो ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच है। बीस पीकर हरी नाड़ा खोलकर चौड़ा होकर घूमने लगा। <laughs> बीस पीकर हरी नाड़ा खोलकर चौड़ा होकर घूमने लगा, यानी कि डेविस, बीस से याद करेंगे डेविस जल संधि, हरी से ग्रीनलैंड, हरा मतलब ग्रीन तो ग्रीनलैंड, और नाड़ा यानी कि कनाडा, चौड़ा होकर यानी कि विश्व की सबसे चौड़ी जलसंधि है यह। नेक्स्ट है डोवर जलसंधि। डोवर जलसंधि इंग्लैंड और फ्रांस के बीच है डोवर जलसंधि। इंग्लिश चैनल को उत्तरी सागर से जोड़ती है। ये इंग्लैंड है, आप देख सकते हैं इंग्लैंड है, और ये इधर का एरिया है जो फ्रांस है। तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच ये जो जल संधि है strait of डोवर या डोवर जल संधि से बोलते हैं। इधर उत्तरी सागर है और इधर इंग्लिश चैनल है। इंग्लिश चैनल ये अटलांटिक महासागर का अंदर वाला भाग जो इंग्लिश चैनल कहलाता है, तो ये इंग्लिश चैनल है, इधर उत्तरी सागर है। तो उत्तरी सागर और इंग्लिश चैनल को जोड़ता है डोवर जल संधि, अथवा ये कहें कि इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करता है। तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच है, इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर के बीच है। डोवर में सभी अंग्रेजों को फंसाकर उतार लाएंगे। अंग्रेजों ने हमारे महात्मा गांधी को ट्रेन से उतारा था, अब हमारे यहाँ वंदे भारत चल रही है। अगर वंदे भारत में चढ़ेंगे तो डोर में फंसाकर सभी अंग्रेजों को उतार लाएंगे नीचे वंदे भारत से। तो डोर से डोवर जल संधि अंग्रेजों यानी कि इंग्लिश चैनल, अंग्रेजों से याद करेंगे इंग्लिश चैनल और इंग्लैंड दोनों याद कर लेंगे, फंसाकर यानी कि फ्रांस इनके बीच है। उतार लाएंगे तो उत्तरी सागर।
मलक्का जल संधि मलय और सुमात्रा के बीच है। विश्व की सबसे लंबी जल संधि है मलक्का जल संधि। मनका का माना, माला जो होता है वो लंबा माला होता है ना, बहुत लंबा होता है, 108 उसमें होते हैं मन के, तो लंबा होता है, इसलिए यहाँ से याद कर सकते हैं कि मलक्का जल संधि जो है विश्व की सबसे लंबी जल संधि है। इंडोनेशिया और मलेशिया के बीच है। इंडोनेशिया यानी कह सकते हैं मलय और सुमात्रा के बीच। मलय जो है इंडोनेशिया में पड़ता है और सुमात्रा जो है, मलय मलेशिया में पड़ता है और सुमात्रा जो है इंडोनेशिया में पड़ता है। तो मलय या सुमात्रा के बीच कहें अथवा मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच कहें। अंडमान सागर को जावा सागर से जोड़ता है। यह है मलय जल संधि, यह है मलय स्ट्रेट। इधर मलेशिया है और इधर इंडोनेशिया है। ये मलेशिया, इंडोनेशिया। मलेशिया का मलय प्रायद्वीप इधर है, इधर मलय प्रायद्वीप पड़ेगा और इस इधर इसका सुमात्रा प्रायद्वीप इसका पड़ेगा इंडोनेशिया का। तो मलय और सुमात्रा के बीच कहें अथवा मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच कहें, इधर पड़ेगा आपका ये अंडमान निकोबार है, हमारा वाला भारत वाला अंडमान निकोबार है। तो अंडमान ये इस सागर को बोलेंगे अंडमान सागर। तो अंडमान सागर और जावा सागर के बीच यहाँ पर जावा प्रायद्वीप है, तो जावा प्रायद्वीप के कारण इस सागर को जावा सागर बोलते हैं। तो अंडमान सागर और जावा सागर को जोड़ता है। मलक्का के मक्का के खेत में सुमित्रा का माला गिर गया। अब पता नहीं क्या करने गई थी सुमित्रा मक्का के खेत में, मुझे नहीं पता, लेकिन गई थी तो मक्का के खेत में सुमित्रा का माला गिर गया। मक्का से मलक्का जल संधि, सुमित्रा यानी कि सुमात्रा और माला मलेशिया मलय, तो सुमात्रा और मलय के बीच यानी कि इंडोनेशिया और मलेशिया के बीच। मक्का छोटे अंडे के जैसा होता है, मक्का छोटे छोटे होते हैं ना, तो हम मान के चलते हैं कि छोटे अंडा जैसा होता है मक्का, तो मक्का छोटे अंडे के जैसा होता है, यानी कि अंडमान सागर और मल अंडमान सागर और जावा सागर जैसा से जावा सागर, तो अंडमान सागर और जैसा जावा सागर के बीच है यह। छोटे, छोटा से उल्टा कर देंगे बड़े, तो ये सबसे बड़ी, बड़ी का मतलब लंबी, तो सबसे लंबी जल संधि ये है। टारस जल संधि, टारस जल संधि ऑस्ट्रेलिया और पपुआ न्यू गिनी के बीच है। अराफुरा सागर को कोरल सागर से जोड़ती है। ये टारस जल संधि जो ऑस्ट्रेलिया, ये ऑस्ट्रेलिया का रीजन है, एरिया है, ये पपुआ न्यू गिनी है, तो ऑस्ट्रेलिया और पपुआ न्यू गिनी के बीच है। जो अराफुरा सागर, ये अराफुरा सागर है, इधर का सागर जो है अराफुरा सागर है और इधर जो है कोरल सागर, इधर का सागर जो है कोरल सागर है। और ये जो बीच की जल संधि है ये कहलाती है टोरस जल संधि, यानी कि strait of टोवर। रिया के पापा को तार भेजो कि करेला पूरा फरा है। <laughs> रिया के पापा जो है करेला लगा कर गए थे और कहीं चले गए थे, तो रिया की मम्मी कह रही कि रिया के पापा को तार भेजो और बता दो कि करेला पूरा फरा है, बढ़िया से फरा है। तो रिया के पापा यानी कि ऑस्ट्रिया से याद करेंगे ऑस्ट्रेलिया, पापा यानी कि पपुआ न्यूगिनी, ऑस्ट्रेलिया और पपुआ न्यूगिनी के बीच है तारस टारस जल संधि। करेला पूरा फरा है, पूरा फरा से याद करें अरा अराफुरा सागर और करेला से कोरल सागर, इनके बीच है। बांस जल संधि नेक्स्ट है बांस जल संधि ऑस्ट्रेलिया व तस्मानिया के बीच, दक्षिण महासागर को तस्मान सागर से जोड़ता है बांस जल संधि। ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच है, दक्षिण महासागर को तस्मान सागर जोड़ता है। ये ऑस्ट्रेलिया है, ये तस्मानिया है, तो ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच ये जो जल संधि है आपको दिख रही है, इसी जल संधि का नाम है बांस जल संधि। दक्षिण महासागर को तस्मान सागर जोड़ता है, इधर दक्षिण महासागर होगा, दक्षिण महासागर मतलब कि अंटार्कटिक महासागर, उसी को दक्षिण महासागर बोलते हैं। तो अंटार्कटिक महासागर अथवा दक्षिण महासागर को तस्मान सागर, ये वाला सागर जो है तस्मान सागर बोलते हैं इसको, क्योंकि तस्मानिया के बगल में है सागर, तो इसलिए तस, उसके नाम पर तस्मान सागर बोलते हैं। तो तस्मान सागर और दक्षिण सागर के बीच है अथवा ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच है बांस जल संधि। क्षण भर के लिए रिया ना माने तो बांस कर दो। <laughs> क्षण भर के लिए रिया ना माने तो बांस कर दो, क्यों बनाना चाहता है मुझे नहीं पता है, लेकिन क्षण से याद करेंगे दक्षिण यानी कि दक्षिण महासागर और न माने यानी कि तस्मान सागर, तो दक्षिण महासागर और तस्मान सागर के बीच ऑस्ट्रेलिया और माने से तस्मानिया, तो ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच बांस से बांस जल संधि। कुक जल संधि न्यूजीलैंड के उत्तरी और दक्षिणी द्वीपों के बीच है। न्यूजीलैंड, ये पूरा न्यूजीलैंड है, ये पूरा न्यूजीलैंड है, तो न्यूजीलैंड का एक ये द्वीप जो है उत्तरी द्वीप कहलाएगा, ये दक्षिणी द्वीप कहलाएगा। तो उत्तरी द्वीप और दक्षिणी बीच के द्वीप के बीच ही एक जल संधि है और इसी जल संधि को कुक जल संधि बोलते हैं। दक्षिण महासागर को तस्मान सागर से जोड़ती है। इधर दक्षिण महासागर होगा, इधर जो जिसे अंटार्कटिक महासागर बोलेंगे उसे तस्मान सागर होगा, तो दक्षिण महासागर को तस्मान सागर जोड़ता है। इधर आप देख सकते हैं ये पूरा न्यूज, इसको न्यूजीलैंड को जूम करते हैं, इतना भाग अगर जूम करते हैं इतना भाग को, तो ये आपको दिखेगा। इधर उत्तरी द्वीप होगा, इधर दक्षिणी द्वीप होगा, और इधर तस्मान तस्मान सागर होगा, और इधर अंटार्कटिक महासागर। आ, तो इसे अंटार्कटिक महासागर को ही साउथ दक्षिण महासागर बोलते हैं। तो दक्षिण महासागर को तस्मान सागर से जोड़ता है, अथवा न्यूजीलैंड के उत्तरी और द्वीपों के बीच, दक्षिणी द्वीपों के बीच है कुक स्ट्रेट या कुक जल संधि। कुछ नया कुक कर लो, कुछ नया कुक कर लो, यानी कि कुक मतलब कुक जल संधि, और नया मतलब न्यूजीलैंड में स्थित है, तो न्यूजीलैंड के उत्तरी और दक्षिणी द्वीप के बीच होगा।
मोजाम्बिक जल संधि, मोजाम्बिक मेडागास्कर और मोजाम्बिक के बीच है। आप इसे देख सकते हैं, अफ्रीका महाद्वीप है ये, अफ्रीका महाद्वीप, और यहाँ पर ये हिंद, हिंद महासागर है ये, और हिंद महासागर में ही एक द्वीप है जो हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है, मेडागास्कर। तो मेडागास्कर और इधर पड़ेगा अफ्रीका, अफ्रीका का में एक देश होगा मोजाम्बिक, अफ्रीका में एक देश होगा मोजाम्बिक, तो इधर देश होगा मोजाम्बिक, ये मोजाम्बिक, तो मोजाम्बिक ये देश है मोजाम्बिक। तो मोजाम्बिक और मेडागास्कर के बीच जो जल संधि है दिख रही है, इसी को बोलते हैं मोजाम्बिक जल संधि, इसी के नाम पर है, इसी देश के नाम पर है मोजाम्बिक जल संधि। तो मोजाम्बिक जल संधि कहाँ होगा? मेडागास्कर और मोजाम्बिक के बीच। किस सागर में? तो हिंद महासागर में होगा। मोजा पहनकर गाना गाता है, मोजा से मोजाम्बिक जल संधि, और गाना गाता है मतलब मेडागास्कर, गाना गाता है मतलब गास्कर, मेडागास्कर। बास्फोरस जल संधि, एशिया का प्रवेश द्वार इसे बोलते हैं बास्फोरस जल संधि को। उत्तरी एवं दक्षिणी तुर्की के बीच है, या कहें कि का, ला, काला सागर को मरमरा सागर से जोड़ता है, काला सागर को एजियन सागर से जोड़ता है, या काला सागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है। ये आप देख सकते हैं तुर्की, ये वाला तुर्की है, और ये ब्लैक सी है, काला सागर, काला सागर है। तो काला सागर इधर है, इधर है, इधर है भूमध्य सागर, काला सागर है। यहाँ, यहाँ पर इसको जूम करके देख सकते हैं, सी ऑफ मरमरा, यहाँ पर यह उधर ब्लैक सी होगा, काला सागर, इधर मरमरा सागर, और ये एजियन सागर, इधर जो है कि भूमध्य सागर होगा। ये वाला जो है भूमध्य सागर होगा, ये ब्लैक सी है, काला सागर है, ये पूरा भूमध्य सागर है, इधर भूमध्य सागर होगा। तो भूमध्य सागर और काला सागर के बीच ही है कौन सी जल संधि? बास्फोरस जल संधि। तो ब्लैक काला सागर में इधर आएंगे थोड़ा सा, इधर आए तो मरमरा सागर यहाँ पर पड़ेगा, तो मरमरा सागर, और इधर से इधर जाएंगे तो आप ये भूमध्य सागर से काला सागर की ओर जाएंगे तो यहाँ पर जो सागर पड़ेगा उसे बोलेंगे एजियन सागर। यहाँ पर जो जूम करके दिखाया गया है, ये ब्लैक सी है, ब्लैक सी के ब्लैक सी है, ब्लैक सी के इधर जो है मरमरा सागर है, ये मरमरा सागर है, और इधर जो है ये भूमध्य सागर पूरा होगा, भूमध्य सागर, और भूमध्य सागर के यहाँ पर जो हो जाए एजियन सागर। तो इसलिए ये बास्फोरस जल संधि किसको जोड़ेगी? आप ये भी बोल सकते हैं कि भूमध्य सागर को काला सागर से जोड़ती है, भूमध्य सागर को काला सागर से जोड़ती है, ये भी सही है। या काला सागर को एजियन सागर से जोड़ती है तो भी सही होगा, या काला सागर को मरमरा सागर से जोड़ती है तो भी सही होगा, या उत्तरी द्वीप एवं दक्षिणी द्वीपों के बीच, तुर्की के उत्तरी इधर, ये तुर्की आप देख सकते हैं, तो तुर्की जो है, तुर्की का ये एरिया यहाँ तक आया है, यहाँ तक तुर्की का एरिया आया है, और यहाँ से सागर है अपना, तो ये उत्तरी द्वीप हो जाएगा तुर्की का, और ये दक्षिणी है होगा मुख्य भूमि होगी। तो तुर्की में ही उत्तरी और दक्षिणी मुख्य भूमि के बीच ये होगा। एशिया का प्रवेश द्वार इसे बोलते हैं।
एशिया का प्रवेश द्वार क्यों? क्योंकि यहीं से एशिया डिवाइडेड होता है, इसीलिए माना जाता है कि तुर्की एशिया और यूरोप दोनों देशों में आता है, क्योंकि थोड़ा सा इतना जो कटा हुआ है द्वीप के रूप में इस सागर के उधर, वो यूरोप में आ जाता है, बाकी सब एशिया में आ जाता है, क्योंकि यही जो जल संधि है एशिया और यूरोप को अलग अलग करती है। करियवा द्वार पे आएगा तो बांस से मारेंगे। <laughs> कोई बोल रहा है कि करियवा द्वार पर आएगा तो बांस से मारेंगे। करियवा से काला सागर, द्वार से याद करेंगे एशिया का प्रवेश द्वार, बांस से बास्फोरस जल संधि, बांस से मार के फोड़ देंगे कपार तो बास्फोरस जल संधि, यानी कि। और बोल रही है कि ए जी करियवा मारे, ए जी करियवा के मारे के बीच से आकर चुरकी फोड़ दे का। <laughs> ए जी करियवा के मार के बीच से उसका चुरकी फोड़ दे का। <laughs> यहाँ से याद करेंगे ए जी से एजियन सागर, ए जी से याद करेंगे एजियन सागर, करियवा से याद करेंगे काला सागर, मार मार के यानी कि मरमरा सागर, बीच से होकर चुर्की फोड़ दें का, तुर्की से यानी कि तुर्की के बीच ये स्थित है, तुर्की के उत्तरी और दक्षिणी द्वीप के बीच स्थित है, फोड़ दें यानी कि बास्फोरस जल संधि। तो इसे आप याद कर सकते हैं इस प्रकार से। नेक्स्ट है मैगलन जल संधि। मैगलन जल संधि दक्षिणी अटलांटिक महासागर को दक्षिणी प्रशांत महासागर से जोड़ता है मैगलन जल संधि। ये दक्षिणी अटलांटिक महासागर इधर और इधर दक्षिणी प्रशांत महासागर। यहाँ पर देख सकते हैं ये है साउथ अमेरिका है, इधर नॉर्थ अमेरिका होगा, ये साउथ अमेरिका होगा, दक्षिणी अमेरिका। इधर अटलांटिक महासागर है पूरा, अटलांटिक महासागर, उत्तर की ओर उत्तरी अटलांटिक महासागर, दक्षिण की ओर दक्षिणी अटलांटिक महासागर। इधर पूरा प्रशांत महासागर है, उत्तर की ओर उत्तरी प्रशांत और दक्षिण की ओर दक्षिणी प्रशांत महासागर। तो ये यहाँ पर ही जल संधि है, यहाँ पर यहाँ पर जल संधि है। तो दक्षिणी प्रशांत अटलांटिक महासागर से दक्षिणी प्रशांत महासागर के बीच है ये जल संधि, यहाँ से आती है। तो दक्षिणी अटलांटिक महासागर और दक्षिणी प्रशांत महासागर को जोड़ती है। टिएरा डेल फ्यूगो और, और अर्जेंटीना के बीच है। ये क्षेत्र जो है अर्जेंटीना का है, यह अर्जेंटीना है, हरा वाला ये जो आप लिखा भी है यहाँ पे अर्जेंटीना। तो अर्जेंटीना और ये चिली है, तो चिली में स्थान है टेरा डेल फ्यूगो, तो उनके बीच ये जल संधि है। इसको जूम करेंगे तो इस प्रकार से दिखेगा, ये अटलांटिक, दक्षिणी अटलांटिक महासागर, इधर दक्षिणी प्रशांत महासागर। तो यहाँ से इस प्रकार से जल संधि आई हुई है, इसलिए जल संधि है। इसे याद करेंगे, दचियरा एक टीना गला दिया। <laughs> कोई होगा दचियरा जिसने टीना गला दिया, तो दचियरा एक टीना गला गला दिया, यानी कि गला से मैगलन जल संधि, मैगलन।
नेक्स्ट है सुंडा जल संधि। सुंडा जल संधि इंडोनेशिया में जावा और सुमात्रा के द्वीपों के बीच है। जावा और सुमात्रा द्वीप है, इंडोनेशिया में दोनों द्वीप हैं तो इनके बीच है। हिंद महासागर को जावा सागर से जोड़ती है। आप ये देख सकते हैं इंडोनेशिया है, ये सुमात्रा द्वीप है और ये जावा द्वीप है, लिखा भी है यहाँ पर। तो ये जावा द्वीप और सुमात्रा द्वीप, जावा और सुमात्रा द्वीपों के बीच में है strait of सुंडा, सुंडा जल संधि। इधर मर्ड जावा सागर का नाम है, तो हिंद महासागर को जावा सागर से बोलते हैं। मर्ड जावा यानी कि जावा सागर है ये, और इधर हिंद महासागर है, तो हिंद महासागर या जावा सागर के बीच है ये। जा सुमित सुंडा से मिल ले, कोई कह रहा है कि जा सुमित सुंडा से मिल ले, यानी कि सुमित यानी कि सुमित्रा और जा से जावा, तो सुमित्रा और जावा के बीच है सुंडा जल संधि। नेक्स्ट है फावेक्स जल संधि। फावेक्स जल संधि न्यूजीलैंड के दक्षिणी द्वीप तथा स्टीवार्ट द्वीप के बीच है। ये न्यूजीलैंड का दक्षिणी द्वीप है, ये न्यूजीलैंड का दक्षिणी द्वीप और ये है स्टीवार्ट द्वीप। यहाँ पर देखा, यहाँ पर ये ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया के बगल में इधर जो है न्यूजीलैंड है, अलग देश है न्यूजीलैंड, तो ऑस्ट्रेलिया है, इधर न्यूजीलैंड है। और न्यूजीलैंड के ये न्यूजीलैंड में ही आता है जो एक और द्वीप है, द्वीप है जिसे स्टीवार्ट द्वीप कहते हैं। यहाँ पर छोटा सा आपको दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पर है छोटा सा स्टीवार्ट द्वीप, इस प्रकार से ये न्यूजीलैंड के अंतर्गत ही है। तो न्यूजीलैंड का मुख्य भाग और स्टीवर्ट द्वीप के बीच ये है फावेक्स जल संधि। दक्षिणी महासागर को तस्मान सागर जोड़ता है, इधर तस्मानिया है ऑस्ट्रेलिया के नीचे, तो इस सागर को इसके नाम पर तस्मान सागर बोलते हैं, और इधर अंटार्कटिक महासागर है जिसे दक्षिण महासागर बोलते हैं, तो तस्मान सागर और दक्षिण सागर के बीच होगा, तो इसलिए दक्षिण महासागर और तस्मान सागर के बीच कह सकते हैं, अथवा न्यूजीलैंड के दक्षिणी द्वीप तथा स्टीवर्ट द्वीप के बीच कह सकते हैं, क्योंकि इसका नाम है स्टीवर्ट द्वीप जो न्यूजीलैंड के अंतर्गत ही है। इसे याद करेंगे, वैक्सीन, कोई आदमी वैक्सीन बना रहा था, कोई आदमी वैक्सीन बना रहा था और बोल रहा कि वैक्सीन नहीं बन रही है, उससे बन नहीं रही थी, तो कोई बोल रहा है नहीं बन रही है, तो किसी ने कहा क्षण भर मन लगा कुछ नया स्टार्ट करो, यानी कि किसी नई विधि से वैक्सीन बनाओ, तो क्षण भर मन लगा कुछ नया स्टार्ट करो। तो <clears throat> क्षण से याद करेंगे दक्षिण महासागर, मन लगाकर यानी कि तस्मान सागर, तो दक्षिण महासागर और तस्मान सागर के बीच में कुछ नया स्टार्ट करो, यानी नया स्टार्ट से, नया से न्यूजीलैंड का द्वीप और स्टार्ट से स्टीवर्ट द्वीप, हालांकि स्टीवर्ट भी न्यूजीलैंड का ही द्वीप है, तो क्षण भर मन लगाकर कुछ नया स्टार्ट करो। नेक्स्ट है सुगारू जल संधि।
सुगारू जल संधि जापान के होकेडो और हेंसो द्वीपों के बीच है सुगारू जल संधि। जापान सागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है। ये इधर चाइना वाला है, चाइना वाला रीजन है, चाइना है, इधर नॉर्थ कोरिया, इधर साउथ कोरिया, और ये है जापान का एरिया, ये जापान है। तो जापान के एरिया है। अब यहाँ देखते हैं जापान को ही जूम करते हैं, तो जापान को जूम करेंगे तो इस प्रकार से दिखेगा, इस प्रकार से। और यही जल संधि है सुगारू जल संधि, सुगारू जल संधि। इधर सी ऑफ जापान होगा, जापान सागर, इसी सागर को जापान सागर, इधर ये जापान और इधर नॉर्थ कोरिया के बीच जो सागर है उसी को बोलते हैं जापान सागर। तो जापान सागर और इधर होगा प्रशांत महासागर, तो जापान सागर और प्रशांत महासागर के बीच है, जापान सागर और प्रशांत महासागर के बीच है। जापान के होकेडो और हेंसो द्वीपों के बीच है, ये होकेडो और हेंसो द्वीप दो द्वीप द्वीप हैं जापान के ही, तो इनके बीच है। जा सुग्गा होश में सैकड़ों द्वीपों पर जा, कोई कह रहा है कि सुग्गा मतलब तोता, जा सुग्गा होश में सैकड़ों द्वीपों पर दा जा, जा से जापान, सुग्गा से सुगारू जल संधि, होश में हैकेडो द्वीप और सैकड़ों में से हैकेडो द्वीप, होश में होन्सु द्वीप और सैकड़ों से हैकेडो द्वीप। नेक्स्ट है सुसीमा जल संधि। सुसीमा जल संधि दक्षिणी कोरिया व जापान के बीच, दक्षिण कोरिया और जापान के बीच है सुसीमा जल संधि। जापान सागर को पूर्वी चीन सागर से जोड़ता है। ये दक्षिणी कोरिया है, हमने अभी दिखाया था कोरिया, उत्तरी कोरिया, दक्षिणी कोरिया, तो दक्षिणी कोरिया इधर, इधर जापान है, जूम करके दिखाया गया है। तो दक्षिणी कोरिया और जापान के बीच एक जो जल संधि है उसी जल संधि को बोलते हैं सुसीमा जल संधि। सुसीमा स्ट्रेट, टी से होगा, टी साइलेंट होता है इसमें, तो सुसीमा स्ट्रेट किसको जोड़ेगा? इधर होगा जापान सागर, इधर होगा, इधर जापान सागर होगा और इधर होगा प्रशांत महासागर। तो <clears throat> सॉरी, इधर जापान सागर होगा और इधर होगा दक्षिणी पूर्वी चीन, दक्षिणी पूर्वी दक्षिण चीन सागर। तो पूर्वी चीन सागर और जापान सागर को जोड़ता है। इसके लिए याद करेंगे रिया और सुषमा पूर्व की ओर जा रही हैं, रिया और सुषमा पूर्व की ओर जा, रिया से दक्षिणी कोरिया और सुषमा से सुसीमा जल संधि पूर्व की ओर जा रही हैं, यानी कि पूर्वी चीन सागर और जा रही हैं मतलब जापान सागर। आगे इसको दिखा देते हैं, आगे देखते हैं हारमुज जल संधि, इसको दिखा दें पहले। ये आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर ये है चीन वाला एरिया, ये नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, इधर जापान है, इधर ये यही है येलो सागर, पूरे यानी कि पीला सागर है जो चीन के अंतर्गत है, और ये है ईस्ट चाइना सी यानी कि दक्षिण पूर्वी सागर, इधर दक्षिण पूर्वी सागर है। तो दक्षिणी पूर्वी सागर और जापान सागर के बीच में ये जल संधि वाली होगी सुसीमा जल संधि। यहाँ पर साउथ कोरिया होगा, इधर जापान का एरिया होगा, तो साउथ कोरिया और जापान के बीच।
नेक्स्ट होगा हारमुज जल संधि, ईरान और ओमान के बीच। हारमुज जल संधि होगी ईरान और ओमान के बीच होगी हारमुज जल संधि। फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ती है, फारस की खाड़ी को अरब सागर से भी जोड़ती है ये हारमुज जल संधि। यहाँ पर है ईरान और ओमान के बीच है, तो ये ईरान है, ईरान का है, और ये है ओमान। ओमान का एरिया यहाँ से इधर तक आया है, यहाँ तक, यहाँ तक आया है, यानी कि थोड़ा सा जो बच गया वो ईरान ओमान में ही आएगा। तो ओमान और ईरान के बीच, ये ओमान और ईरान के बीच होगी हारमुज जल संधि। यहाँ पर जो जल संधि है, यहाँ पर इस प्रकार से जो जल संधि होगी वही होगी हारमुज जल संधि। ये पर्सियन सागर, पर्सियन की खाड़ी यानी कि फारस की खाड़ी, ये खाड़ी जो आपको दिख रही है इसे बोलते हैं पर्सियन गल्फ यानी कि फारस की खाड़ी, और इधर है ओमान की खाड़ी, क्योंकि यहाँ ओमान देश है तो इसलिए इसके नाम पर ओमान की खाड़ी है जो हिंद महासागर में है, हिंद महासागर का विस्तार है। तो ये ओमान की खाड़ी और इधर पर्सियन फारस की खाड़ी, तो ओमान की खाड़ी और फारस खाड़ी के बीच अथवा ईरान और ओमान के बीच ये जल संधि है हारमुज जल संधि। ईरान और ओमान के बीच, फारस फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के बीच, अथवा फारस की खाड़ी और अरब सागर के बीच भी कह सकते हैं, क्योंकि ओमान की खाड़ी जो है अरब सागर का ही विस्तार है। इसके लिए याद कर सकते हैं, फारस में अरबों की हार हुई, फारस में अरबों की हार ईमान लेता है, ईमान लेता है यानी कि फारस में पर्सियन की खाड़ी, अरब अरबों में अरब सागर हार हुई, यानी कि हारमुज जल संधि, ई से ईरान और ओमान से ओमान। नेक्स्ट है फ्लोरिडा जल संधि। फ्लोरिडा जल संधि जो है मैक्सिको मैक्सिको की खाड़ी और उत्तरी अटलांटिक महासागर के बीच है फ्लोरिडा जल संधि। मैक्सिको की खाड़ी और उत्तरी अटलांटिक महासागर के बीच। अमेरिका के फ्लोरिडा प्रांत है अमेरिका में, जो मुख्य भूमि पर है, अमेरिका के मुख्य भूमि पर जो प्रांत है फ्लोरिडा प्रांत है। जैसे भारत में जो स्टेट होते हैं उसी प्रकार के स्टेट है। तो फ्लोरिडा प्रांत और क्यूबा के बीच ये अमेरिका है, ये आप देख सकते हैं अमेरिका है, यहाँ से इधर का जो है कनाडा है, ये वाला इधर कनाडा है, और ये वाला जो है अमेरिका है। अमेरिका इधर, ये वाला इधर से मैक्सिको पड़ेगा, तो मैक्सिको को छोड़ दें तो अमेरिका का इधर वाला जो भाग यहाँ से जो निकला हुआ है थोड़ा सा, और यहाँ पर एक छोटा सा देश होगा क्यूबा। तो ये वाला भाग जो है निकला हुआ उसी को फ्लोरिडा प्रांत बोलते हैं। और यह इसको जूम करें तो यहाँ पर दिखेगा, ये अमेरिका है, अमेरिका का ये वाला है फ्लोरिडा, और ये क्यूबा, क्यूबा एक देश है। तो इसके बीच में जो जल संधि है, ये जो जल संधि है फ्लोरिडा और क्यूबा के बीच में, उसी को बोलते हैं फ्लोरिडा जल संधि। ये अमेरिका के फ्लोरिडा प्रांत और क्यूबा के बीच होगी। मैक्सिको खाड़ी और अटलांटिक महा, इधर अटलांटिक महासागर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला अटलांटिक महासागर है, और इधर है मैक्सिको की ये वाली खाड़ी है मैक्सिको की खाड़ी। तो मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर के बीच होगा, तो मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर के बीच ये जल संधि होगी। फ्लो फ्लो में बोल गया कि मैक्सी में के बा, <laughs> तो फ्लो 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 में बोल गए, यानी कि फ्लोरिडा जल संधि कि मैक्सी में के मैक्सिको के बीच, फ्लोरिडा और मैक्सिको के बीच। नेक्स्ट है युकाटन जल संधि। युकाटन जल संधि मैक्सिको और क्यूबा के बीच जो जल संधि है उसे युकाटन जल संधि बोलते हैं। ये मैक्सिको है, अभी हमने दिखाया मैक्सिको को, ये मैक्सिको है, आगे क्यूबा है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैक्सिको और क्यूबा, ये क्यूबा है इधर और ये वाला मैक्सिको का एरिया है। मैक्सिको जो इधर से इस प्रकार से गया है, ये मैक्सिको पूरा है और यहाँ से क्यूबा आपको मिलेगा। तो यहाँ पर जूम करके यहाँ पर दिखाया गया है, तो ये मैक्सिको और ये क्यूबा। तो मैक्सिको और क्यूबा के बीच में जो जल संधि उसे बोलते हैं युकाटन जल संधि। ये मैक्सिको की खाड़ी, यहाँ पर पुनः खाड़ी होगी, मैक्सिको की खाड़ी को कैरेबियन सागर, इधर जो सागर होगा उसे कैरेबियन सागर तो कब बोलेंगे, तो मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर जोड़ता है। पीछे वाले फिगर में दिखा देते हैं, इसको मिटाते हैं तो हमें मिलेगा ये मैक्सिको, ये कनाडा है यहाँ से इधर का, ये अमेरिका है यूएसए, और ये है मैक्सिको। ये जो है कि ये पूरा मैक्सिको है, मैक्सिको यहाँ से यहाँ पर इस प्रकार से आया है मैक्सिको। और ये वाला हमने अभी बताया कि ये क्यूबा है, तो मैक्सिको और, और इधर का जो है अमेरिका में है, ये जो है ये वाला क्षेत्र जो है ये है फ्लोरिडा। तो फ्लोरिडा, अमेरिका का फ्लोरिडा और क्यूबा के बीच में अभी फ्लोरिडा जल संधि मिली थी। और ये मैक्सिको और क्यूबा के बीच में ये वाली जो जल संधि है, इसी जल संधि का नाम हो, नाम है ये, इसी की जल संधि का नाम है युकाटन जल संधि। तो ये युकाटन जल संधि है। यहाँ पर आप जानते हैं गल्फ की खाड़ी है, गल्फ ऑफ मैक्सिको है, यानी कि मैक्सिको खाड़ी, और ये जो सागर है कैरेबियन सागर, तो मैक्सिको खाड़ी और कैरेबियन सागर को जोड़ता है। तो युकाटन जल संधि जो है मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर को जोड़ता है, मैक्सिको और क्यूबा के बीच है। क्यों मैक्सिमम कॉटन में ही बियर पीते हो? <laughs> कोई पूछ रहा है किसी से कि क्यों मैक्सिमम जब बियर पीते हो तो कॉटन का कपड़ा पहन के ही पीते हो, तो क्यों मैक्सिमम कॉटन में ही बियर पीते हो? क्यों से क्यूबा, मैक्सिमम मैक्सिको से मैक्सिमम मैक्सिको, मैक्सिमम से मैक्सिको, क्यू से क्यूबा और कॉटन से युकाटन जल संधि। तो युकाटन जल संधि मैक्सिको और क्यूबा के बीच है। बियर पीते हो यानी कि मैक्सिको और कैरेबियन, बियर से कैरेबियन के बीच, कैरेबियन सागर के बीच। नेक्स्ट होगा हडसन जल संधि। हडसन जल संधि कनाडा और बर्फिन द्वीप के बीच, कनाडा और बर्फिन द्वीप के बीच हडसन जल संधि। हडसन की खाड़ी को उत्तरी अटलांटिक महासागर से जोड़ता है।
ये है कनाडा, कनाडा और ये है बर्फिन द्वीप। कहाँ गया बर्फिन द्वीप? ये बर, बे ऑफ बर्फिन है, बैफिन बे, तो यहाँ पर द्वीप जो है बैफिन, बैफिन द्वीप है। तो कनाडा और बैफिन द्वीप, ये बैफिन द्वीप है, ये पूरा जो बड़ा सा द्वीप दिख रहा है आपको, ये बैफिन द्वीप है और इसीलिए इस खाड़ी को बैफिन की खाड़ी बोलते हैं। तो बैफिन की खाड़ी कहाँ पर होगा? बैफिन द्वीप यानी कि कनाडा और इधर ग्रीनलैंड के बीच। कना-, बैफिन द्वीप कनाडा में आता है। तो बैफिन द्वीप और इधर जो होता है कनाडा का मुख्य भाग है और बैफिन द्वीप भी कनाडा में आता है। तो इनके बीच जो खाड़ी है ये हडसन जलसंधि जो है वो हडसन की जलसंधि है। तो किसके बोलेंगे? लैब्राडोर सागर से जोड़ेगी और हडसन की खाड़ी को जोड़ेगी। तो हडसन की खाड़ी और उत्तरी अटलांटिक महासागर, क्योंकि ये जो सागर महासागर उत्तरी अटलांटिक महासागर ही है, तो उत्तरी अटलांटिक महासागर को हडसन की खाड़ी जोड़ती है, कनाडा और के बर्फीन द्वीपों के बीच है। हटो सब, हम बर्फ में नाड़ा खोलेंगे। <laughs> बहुत ज़्यादा उसको गर्मी लग रही होगी तो बता रहा होगा कि हटो सब, हम बर्फ में नाड़ा खोलेंगे, यानी कि <laughs> हटो सब यानी कि हडसन की खाड़ी, बर्फ यानी कि बर्फीन द्वीप, बर्फीन द्वीप, नाडा, नाडा से कनाडा, इधर गया कनाडा, और ये हडसन की खाड़ी यहाँ पर है। नेक्स्ट देखते हैं बेरिंग जल संधि। बेरिंग जल संधि रूस और अलास्का के बीच है। बेरिंग जल संधि रूस और अलास्का, अलास्का के बीच है। बेरिंग सागर को चुक्ची सागर से जोड़ता है। बेरिंग सागर को चुक्ची सागर से ये जोड़ता है बेरिंग जल संधि। आर्कटिक महासागर को उत्तरी प्रशांत महासागर से जोड़ता है। आर्कटिक महासागर उत्तरी प्रशांत महासागर से जोड़ता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये, ये इधर है उत्तरी प्रशांत महासागर और इधर है, इधर है सॉरी आर्कटिक महासागर और इधर प्रशांत महासागर। तो आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर से पहले उत्तरी पड़ेगा फिर दक्षिणी पड़ेगा, तो इधर आर्कटिक महासागर होगा, इधर प्रशांत महासागर होगा। और ये जो जल संधि होगी यही होगी बेरिंग जल संधि। इधर रसिया होगा क्योंकि पृथ्वी गोल है ना, तो घूम के आएगा इधर, तो इधर रसिया होगा। और इधर जो है अलास्का प्रायद्वीप है, अलास्का है जो कनाडा का है, सॉरी कनाडा नहीं वो अमेरिका का है। तो अलास्का है अमेरिका, यानी कि इधर अमेरिका है और इधर रसिया है। तो अमेरिका और रसिया के बीच का है, अथवा आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर जोड़ता है, अथवा आर्कटिक महासागर का ये जो जो सागर है इसे चुक्ची सागर बोलते हैं, और प्रशांत महासागर में यहाँ जो सागर है उसे बेरिंग सागर बोलते हैं। तो चुक्ची सागर और बेरिंग सागर के बीच जो है बेरिंग जल संधि है। तो इसे याद कर सकते हैं। एलेक्सा रस पीकर बोरिंग कर रही है, एलेक्सा रस पीकर बोरिंग कर रही है, अभी शांतिपूर्वक टिकी हुई है। एलेक्सा से याद कर सकते हैं अलास्का, यानी कि अमेरिका का अलास्का है। रस से रसिया, रूस, रस से रूस, तो अलास्का और रूस के बीच है बेरिंग जल संधि। अभी अभी शांतिपूर्वक टिकी हुई है, यानी कि शांति से प्रशांत महासागर और टिकी हुई से आर्कटिक महासागर।
नेक्स्ट देखते हैं पाक जल संधि। पंबन द्वीप यानी कि अमेरिका में द्वीप है जो पंबन द्वीप और तल्लई मनार श्रीलंका। तो पंबन द्वीप और तल्लई मनार के बीच जो द्वीप है उसे पाक जल संधि बोलते हैं। पाक का मतलब पाकिस्तान नहीं है, यहाँ पर पाकिस्तान से मतलब नहीं है इसका। तो पंबन द्वीप इंडिया और तल्लई मनार श्रीलंका के बीच ही द्वीप है। बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ता है। ये जो आप देख रहे हैं ये भारत है अपना, भारत का ये तमिलनाडु वाला राज्य है, तमिलनाडु में इधर है, इधर द्वीप कहलाएगा पंबन द्वीप, और इधर पाकिस्तान श्रीलंका है, पाक श्रीलंका का तल्लई मनार होगा। तो पंबन द्वीप और तल्लई मनार के बीच ये जो jal sandhi है इसी को बोलते हैं पाक जल संधि, पाक स्ट्रेट। इधर खाड़ी होगी मन्नार की खाड़ी और इधर इधर मन्नार की खाड़ी होगी और इधर बंगाल की खाड़ी होगी। तो बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। इधर बंगाल खाड़ी बड़ी सी खाड़ी होगी, इधर छोटी सी खाड़ी होगी मन्नार की खाड़ी। तो बंगाल खाड़ी को मन्नार खाड़ी से जोड़ती है अथवा पंबन द्वीप को तलई मनार से अलग करती है। पाकिस्तानियों के टकले पर तेल लगाकर पम पम बजा दो। <laughs> पाकिस्तानियों के टकले पर तेल लगाकर बम पम पम बजा दो, यानी कि पाकिस्तानी से याद करेंगे पाक जल संधि। टकला तलई मनार, तेल से भी तलई मनार ही होगा, टकला अथवा तेल से तलई मनार याद करेंगे। पम पम बजा दो यानी कि पंबन द्वीप इनके बीच है पाक जल संधि। बस इतना ही। ये, ये विश्व की कुछ प्रमुख जल संधियाँ थी जिनके बारे में हम लोग पढ़े। अभी आपको याद हो गया होगा, अब देखें तो आपको याद हो गया होगा, नहीं समझ में आएगा तो एक बार दोबारा देखेंगे तो आपको दोबारा से क्लियर कंठस्थ हो जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो कर लीजिए, वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। धन्यवाद।